तुम्हारे सिवा कुछ ना चाहत करेंगे कि जब तक जिएंगे मोहब्बत करेंगे, मोहब्बत मोहब्बत। तुम्हारे सिवा कुछ ना चाहत करेंगे कि जब तक जिएंगे मोहब्बत करेंगे, मोहब्बत मोहब्बत। Hello friends, this is Vijay Raj Pushp and welcome to Learner Eyes by VRP. हम लोग math pedagogy गणित शिक्षण शास्त्र के तहत Nature of Mathematics गणित की प्रकृति के अंतर्गत थिंकिंग चैप्टर को चला रहे हैं। थिंकिंग यानी चिंतन। इसके पहले हम लोगों ने, इसके पहले मैंने पहले ही दो वीडियो अपलोड कर दिया है इस चैप्टर का, Nature of Mathematics में थिंकिंग का। पहले वाले आप में आप देख सकते हैं व्हाट इज थिंकिंग, थिंकिंग के बारे में मैंने पूरा क्वेश्चन डाल, सॉरी थिंकिंग के बारे में मैंने पूरी चीज़ बताई है। और दूसरे में आप देखेंगे thinking has two basic principles, यानी प्रिंसिपल्स ऑफ थिंकिंग, जिसमें हमने चर्चा किया था कि चिंतन के दो आधारभूत तत्व है, इमेज और वर्ड, जिसके मेंटल इमेज और वर्ड, जिसके मानसिक प्रतिमा या शब्द, और दूसरा कंसेप्ट। और उसमें मैंने मेंटल इमेज के बारे में चर्चा कर रखा है। तो आज ये इसका तीसरा सेक्शन है थिंकिंग का, जिसमें मैं दूसरा लेकर आया हूं कंसेप्ट। व्हाट इज कंसेप्ट? आपके दिमाग में आती होगी कि कंसेप्ट आखिर होता क्या है, संप्रत्यय क्या है। तो सिंपल समझिएगा कि the science, the sign of a thing और incident and equate them with already present things और इंसिडेंट्स एंड आइडेंटिफाई देम। यानी वस्तु या घटना के लक्षणों को ढूंढकर उसका मिलान पहले से विद्यमान वस्तु और घटनाओं को पहचानने का प्रयास करना ही आपका कंसेप्ट या संप्रत्यय है। अगर हम सिंपल भाषा में कहें तो जो वस्तु या घटना आपके सामने आती है तो आप क्या करते हैं, उसका मिलान करते हैं जो आपके पहले से माइंड में उससे रिलेटेड चीजें हैं, और फिर पहचानने का प्रयास करते हैं। जैसे अगर आप शेर को देखकर उसका पशु के रूप में वर्गीकरण कर देते हैं, इसका क्या अर्थ है? क्योंकि आप पहले से ही आपके माइंड में सेटल है कि शेर जो है वह पशु के अंतर्गत आते हैं।
जो पैरट तोता है वह बर्ड्स के अंतर्गत आते हैं। कैसे आपने देखा? तो जब आप किसी चीज को देखते हैं ना, जब किसी चीज घटना को आप देखते हैं या किसी चीज के बारे में जब आप सोचना शुरू कर देते हैं, तो जो पहले से आपके अंदर जो विद्यमान होते हैं ना जानकारियां, जो गुण, जो क्वालिटी, आप उसके साथ उसे मैच करते हैं, उसके साथ मिलान करते हैं, और मिलान करने के बाद आप उसको एक कैटेगरी दे देते हैं, उसको पहचान कर और बता देते हैं कि ये उस तरीके की बातें हैं। तो ये कंसेप्ट है। जैसे अगर आप किसी टीचर को देखते, किसी डॉक्टर को देखते, किसी रोगी को देखते, तो आप कैसे बता देते कि ये टीचर है, ये डॉक्टर है? तो कहता है कि ये सारे चीजें जो होती है वह पहले से आपके अंदर चीजें विद्यमान थी और आपने उसके साथ मिलान किया, उसके साथ पहचान किया और आपने उसको बता दिया ये चीजें हैं। तो हमारे अंदर जो पहले से विद्यमान होते हैं, चाहे वह वस्तु हो चाहे घटना हो, और जब हम उसका रिलेट उसे करते हैं और तब हम पहचान कर जो बताते हैं ना, वही हमारा कंसेप्ट या संप्रत्यय कहलाता है। आप जब विद्यालय जाते हैं, जब आप स्कूल में जाते हैं, तो आपके अंदर पहले से ही क्या होती है, उसके बारे में पहले से ही मौजूद होती है ज्ञान, और फिर आप उससे आप उसका क्या करते हैं, मिलान कर देते हैं और फिर आप पहचान लेते हैं और आप जान जाते हैं कि स्कूल में पढ़ने का काम होता है, वहाँ पे ज्ञान की बातें की जाती है, वहाँ पे शिक्षक होते हैं जो ज्ञान को देते हैं, और बच्चे भी कभी-कभी ज्ञान दे देते हैं क्योंकि दोनों साइड से लर्निंग हो जाती है। तो यही हमारी कंसेप्ट या संप्रत्यय कहलाता है। अगर डिटेल में इसको देखिए तो और देखिएगा, कंसेप्ट यानी संप्रत्यय, जब हम वस्तु या घटना के लक्षणों को ढूंढकर उसका मिलान पहले से मौजूद वस्तु एवं घटनाओं के संवर्ग से करते हुए उसको पहचानने का प्रयास करते हैं तो संप्रत्यय कहलाता है। यह एक समान विशेषताएं रखने वाली वस्तु, विचार या घटना का वर्ग है। उदाहरण के लिए कुत्ते को देखकर उसका पशु के रूप में वर्गीकरण करना। आपने कुत्ते को देखा और आपने उसका क्लासिफिकेशन, उसका वर्गीकरण कर दिया पशु के रूप में। आपने कैसे किया? चूंकि वस्तु या घटना के लक्षणों को आपने ढूंढा, आपने जब कुत्ता को देखा तो आपने उसके लक्षण को, उसके गुणों को आपने ढूंढा और फिर उसका मिलान किया कि आखिर किस कैटेगरी में है जो आपके पहले से विद्यमान थे वो घटना या वस्तु, और फिर आपने पहचानने का प्रयास किया और फिर आपने बता दिया कि यह जो है पशु है। आप किसी पैरट को देखते हैं, किसी तोता को देखते हैं तो आप कैसे बता देते हैं कि ये पक्षी है? क्योंकि आपको पहले से ही उसके बारे में मौजूद थी जानकारियां। तो ये सारे चीजें होती है संप्रत्यय कंसेप्ट के बारे में। तो थिंकिंग के दो प्रिंसिपल्स हैं। पहला आपने देखा मेंटल इमेज और वर्ड या इमेज और वर्ड, जिसे प्रतिमा या शब्द, और दूसरा आपने देखा कंसेप्ट और संप्रत्यय, जिसको हिंदी में कहते हैं। आगे वाले सेक्शन में, आगे वाला जो पार्ट आएगा हमारा Nature of Mathematics के तहत प्रॉब्लम सॉल्विंग का आएगा, समस्या समाधान। आपके पास समस्या आती है तो कैसे उसका आप समाधान करेंगे, किस तरीके से अपने आप को ढालेंगे, कैसे आप मैनेज करेंगे। तो इस जानकारी को पाने के लिए मेरे, अगर आप न्यू सब्सक्राइबर हैं तो सब्सक्राइब इस channel learner by learner eyes by VRP, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन दबा दे और ऑल पर जरूर प्रेस कर दे, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन पहुंचे। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी, लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दे और बेल यानी घंटी के बटन को भी प्रेस कर दे। और किसी भी प्रकार की त्रुटि, किसी प्रकार की गलतियां या किसी प्रकार का राय जो आपको लगता है कि उसमें कुछ सुधार होना चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। मैं सुझाव, आपके सुझाव का हार्दिक स्वागत करता हूं। Thanks for watching, keep watching, stay home, stay safe, take care. अपने और अपने परिवार का, खुद का और अपने परिवार का ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।